प्रदेश की जनता काफी खुश है और सीम को धनिवात कहते नहीं प्रदेश के सरकारी सक्षकों और राजधानी लखनों के निवासियों के लिए मंगल मार का दिन राहत लेकर आया एक और जहां सक्षकों के डिजिटल अटेंडेंस पर दो महिनी की रोक लग गई तो लखनों के पंत नगर में बुल्डोजर के पहिये थम गए ये रोक अदाल पड़ी ये लोगों का दबाब ही था जिसकी वज़े से सरकार को बैक फुट पराना पड़ा देखिये उत्तरप्रदेश की राजधानी लखनों में जारी बुल्डोजर आक्शन फिलहाल के लिए रुग गया है दरसल राजधानी के रहीम नगर पंत नगर अबरार नगर औ और इमारतों को धाया जा रहा है सूत्रो द्वारा जानकारी मिली कि सीम योगी आदित नात के आवास पर इसे लेकरी का हम बैठक की गई इन इलाकों में रहने वाली लोगों को फिलहाल के लिए राहत मिली है और बुल्डोजर की काज़वाई को रोग दिया गया है आपको अरीब 1000 मकान हैं मकानों को चिन्हित कर उन पर लाल निशान लगा दिये गये थे इन मकानों पर बुल्डोजर चला जाना था लोगों ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया था लोगों का कहना था कि हम सब के पाद रजिस्ट्री की कॉपी है विजरी के बिल है फिर घर कै कैसे अवैद हो गया यहां पर रहनी वाले लोगों का कहना था कि जीवन भर की कमाई से उन्होंने मकान बनाया था लोन लिया था मकान तूटने के बाद हम लोग सड़क पर आ जाएंगे कई निवासियों ने यहां तक की कहा था कि हमें अपनी बेटी की शाती इसी घर से करन दूसरी तरफ यूपे के सक्षकों को भी बड़ी राहत मिली है जीहां डिजिटल अटेंडेंस को दो मैने के लिए इस्थगित कर दिया गया है इस दौरान एक समिती का गठन किया जाएगा जो सक्षकों के मुद्दों को समझेगा सरकार ने यह कदम सक्षकों के भारी विर की जारी है इसे लेकर पंतनगर में महिलाओं ने विरोध प्रोडिक्शन किया महिलाओं का कहना था कि वे अपने घरों को नहीं छोड़ने वाली हैं महिमतादे की दौरान छोटे बच्चों का भी जो विरोध करते दिखे और उन्होंने सीम योगी से कारवाई रोकने की बताएगा फिलाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जौनकारी के लिए आप बने रहें सी न्यूस भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाँ